शेहर विच रेडियां दी वद्वरी गिंती कारण अक्सर शेहर विच या तयाद जाम रहनदा है अथे लोकानों काफी मुश्किला हूं दिया हन लोकान दी इस समस्यां दे हल लई नगर निगम वलों अमल सर्विच स्ट्रीट वेंडिंग जोन बनान दा प्रोजेक्ट शुरू किता गया है नगर निगम वलो इस प्रोजेक्ट दा पहला फेज बस्टान अते गुर्द्वारा शहीदा साहब दे बाहर शुरू किता गया सी पर इते वेंडर्स दी शिप्टिंग हले भी नहीं हो पाई है इस बारे नगर निगम दी कमिशनर सुनाली गिरी ने दस्या कि वेंडर्स दी शिप्टिंग दा कम जारी है प्रोजेक्ट नो लेके वेंडर्स नो पेश मुश्किला दा हल छेती का रिता जाएगा स्ट्रीट वेंडिंग जोन सी चौन किती जा चुकी है थेरे-थेरे करवार हैं देखें जब भी कोई नई चीज शुरू होती है तो थोड़ी रजस्टनस लेती रहती है जैसे कि जब हमने स्ट्रीट वेंडिंग चार्जय के थे आज से कुछ महीने पहले तब भी स्टीट वेंडर्स की तोई रिजिस थी लेकिन काफी लोग उसके दारे में आचुके हैं हमारे अब ये बहुत जादा सेटल लौ हो गया है कि इतना स्टीट वेंडिंग चार्ज को देना ही होगा क्योंकि इसके इवर्स में उनको एक तो पर्मनेंट वेंडिंग सर्डिफिकेट मिल रहा है एक स्मार्ट चप आई डी कार्ड मिलेगा साथ में उस जगहां पे वेंडिंग करने का पूरा राइट मिलेगा उसके ना साथ ही वहाँ पे फैसलिटीज लाइक टॉलेट्स पे गरा वो भी इसी के थूरू ओएनेम के अंदर हम प्राबधान सारा रखेंगे इससे इनको ये रहेगा कि जो बीच में बचौलिय होते थे या जो ठेकेदारी सिस्टम बीच में कई जगहां लोगों की थी जिसके अंदर स्ट्रीट वेंडर को नहीं जबकि किसी ठेकेदार को फाइदा होता था क्योंकि वो चार्ज करते थे इन सबसे ज़े डिवाइज उनको हटाने के लिए सबसे ज़ादा जिसको कह सकते हैं कि ये डिरेक्ट बेनफिट जो स्टीट मेंडर को होगा क्योंकि इन फॉर्मली हमने एक सर्वे करके पता करवाय था तो लोग चार से पांच सजार रुपे तक भी महीना कई ऐसे लोगों को दुकानदारों को ठेकेदारों को दे रहे थे जिनसे आप उनको चुटकारा में लगा क्योंकि उनको वेंडिंग सेटिफिकेट सीध ही है कोई उनको वहाँ से पर हटा नहीं सकता करके हैं जो हेवी ट्राफिक और हेवी इंपोर्टन्स की वज़ा से वहाँ पर वेंडिंग से नहीं की जा सकती उनको भी हमने डिसकस किया है कांसलें से भी हमने काफी इसके अंदर इंपोर्स ली है कुछ-कुछ चेंजिस उनकोर्परेट किये हैं तो मुझे नहीं लगता क कि इसके अंदर लॉंग रेंड में कुछ नुक्सान के फाइदा ही है एक तो कि 1500 रुपे की जो बात करते हैं अल्टिमेटली कॉर्परेशन से सिर्फ 1200 रुपे ही ले रही है चार्ज ये जो बारा सो के ओपर अठारा पसंट जो GST आ जाता है वो 300 रुपे आता है इस वज़ पंजाब सरकार दिया हिदायता था नगर निगम वनों स्टीट वेंडिंग जोन बनाया जाना और इस दी शुरुवात ही हो जुकिया है बास्टेन ते गुद्वाशीदा साब दे आलेद वाले जिरा इलाका है उस तो ये काम शुरू ही हो चुका है पर एक काम हल पूरी तर तो सही तरीकर लागू कीता जाए ताकि रेडिया फड़ी आना लोकानिया खोन वाली मुश्ट ना दूर हो सके अते याता यादी जेडी रुटीन है और सही तरीकर ने चाल सके कैमरमन आजे कुमाना सदीप स्ञाल फस्ट रोज़ा बस्टर